आज की रिस्पी है रागी दोसा रागी दोसा ये देखे रागुल है लचना बोलते है न उसका दोसा बनेंगे उसके लिए किन-किन चीजों की जरूरत है देखे एक से दो गिलास रागुल लेंगे ये देखे दो गिलास रागुल है और उससे ही एक गिलास पौना गिलास माश के दान और इसमें जाएगा एक छोटी चाय के गिलास एक गिलास चावन और इसमें जाएगा एक चमस्च मेथि मेथि और इसमें दालेंगे दो से तीन चमस्च चेने की दाल अब इन चीजों को अच्छे से मिक्स करके साफ दो से तीन पानी से धोलेंगे इसको धोके मिलती हूं आपसे दो से तीन से चार पानी से अच्छे से धोलीजिए धोकी इस तरीके इसको चार से पांच घंटे तक बिगने भीगने छोड़ेंगे देखिए माशायल्ला रागी दोसा एकदम हिल दी दोसा है यह इसको चार से पांच घ्गने छोड़ेंगे भीगने के बाद इसको ग्राइंड करेंगे अभी तक हमारे चानल पर सब्सक्रेब में ही किया है तो सबसे पहले सब्सक्रेब कर लीजिए मैं राग लू अपिके दाले अच्छे से भीग चुके हैं चार से पांच तक हमेंगे तो ग्रैंड करेंगे कि मिलती हूं मैं आप से इसको सारे चीज़ों को अच्छे से ग्रैंड कर चुकी हुं माशायल्ला इसको वह अवरनाइट धककन दाल कर रख देंगे सुबा में चलिए फिर मिलती हूँ आपसे हमारा आठा अच्छे से खुल चुका है रागी दोसे का अब इसमें नम्मक एड करेंगे इसको अच्छे से मिक्स करेंगे इसको अच्छे से मिक्स करके तावा रख चुकी हूँ ग्यास पर चलिए ग्यास के तरफ तावा गरम हो चुका है अब कब दो सबाल के दिखा दी हूँ है इसमें लागी दोसा एकडम कलरफुल इंशालल आप लोग भी जरूर ट्रै कीजिए इसके उपर आप तेल लाड़ करेंगे आप चाहे तो बड़र भी दाल सकते घी दाल सकते तेल भी दाल सकते हमारा दोसा हो चुका है इसको एकी तरफ होने दिए दिस्ते तरफ होने की जरूरत नहीं है इसको प्लेट में निकाल लेते हैं मैं आपके एक कवर दाल के देखाती हूं बिसमिल्लाव करें हमारा दोसा हो चुका है आनी या रागी दोसा इस तरह से प्राज दालीजिए इसको डिशर्ट करके मिलती हूं करो कि अधित किरें आपसे तैयार है माशालला बिलैक हो और रागी दोसा एक दम देखे कितना पतल crying साफट में इसमिल्संट मैं कृस्पी है जेकने साफ़घरा इसक्समा बिलभी दोस rhythm हाई है आप लोग भी Μऴीज़ए कजिए और ये आनियन रागी दोस्य कुछ दिखा हीं आपको in shower friendly ठोशेागा पशनिल को जरुर किजिए शेयर किजिए सब्सक्रेब कि meditation और सब्सक्रैब किजिए और बेल की घंटी कुछ जरुर ठीट में है इन्शाला सब्सक्राइब करने के लिए कोई बैसे नहीं लगते जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए मैं भीर मिलूंगी आप से अगली रेसिपी के साथ तब तक अला हाफीज